हाई फ्रेंड्स वेलकम टू मेक्सम चैनल मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलो आज मैं आपके साथ शेयर कर जो मांदेली फिश फ्राई क्रिस्पे फ्राई बना हुआ है इसे बनाने के लिए हमने लिया हुआ है यहां पर फिश फिश को अच्छे से क्लेन करके लिया हुआ हुआ है इसमें मैं एड करूंगी सॉल्ट स्वाधन से और करना है कि मांदेली फिश लेने से बहुत क्रिस्पे बनता है और बहुत भी टेस्टी भी है यह सॉल्ट के बाद मैं इसमें एड़ करूंगी जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली का पेस्ट आप चाहिए तो सिर्फ ग्रीन चिंजर गार्लिक का ही पेस्ट आड़ कर सकते हो मैं यहाँ पे जिंजर गार्लिक प्लस ग्रीन चिली का भी पेस्ट आड़ कर रही हूँ और उसके साथ मैं एड़ करूंगी हल्दी पाउडर और उसके बाद हम एड़ करेंगी यहां पर रेड चिली पाउडर याद रखेगा ग्रीन चिली भी हमने अल्रेडी हो पेस्ट में डाला हुआ है तो रेड चिली थोड़ा सा कम यूज़ कर सकते हूँ अगर आपको तीखा ते के लिट कर रही होकुत तो जीज़ दर अट भी यूज़ करना तो इतना एंड़ करनके बाद में सारा चिज़ को अच्छे से मिक्स कर दूंगी मसाले को फिश के साथ मिक्स करने के सहब में तकरीवान 15-20 मिंट तक हमें ऐसे रखना है से मारीनेटил करे की अब जितना टा भी रहेगा अब यह मैरिनेट हो चुका है इसके बाद मैं फ्राइ करने के लिए यहां पर रवा ली हूँ इसमें और कुछ भी एड़ करने की जरूरत नहीं है सिर्फ रवा से बहुत क्रिश्पी बन जाता है अब मैं फिश को रवा में अच्छे से कोट कर लूगी इस तरह से कर लूँगी मैं सारे फिश को अब देख सकते हैं अच्छे से कोट हो गया है अब सहाई तो इसमें चावल का अठा भी ले सकते हैं उसे भी और क्रिस्पी बन जाता है बट सिर्फ और सिर्फ रवा यूज़ करने से भी बहुत क्रिस्पी बन जाता है मैंने यह पर सारा में औौइल रख दिया है ओल गरम होते ही इसमें मैं फिश और एड कर दूँंगी तो इस तरह मैंने सब फिश को एड कर दिया है एक तरह से हलका फ्राई होते ही इसको मैं टॉर्न करके लेना है ताकि दुसरे साड़ भी अच्छे से फिरा हो जाए इस तरह मैं आपर दो बार यह वर यो अच्छे से फ्राई होने तक करना तो यहाँ पर मैंने सारा । को टॉर्ण करके लिया हुआ है यह भी आर फिर से और आधा कर लूँजी जब दूषरे सताइट अच्छे क्रिश्पी हो जाये इसका हलका सा कलर चिंज होने तक फ्राई करना है इस मीडियम प्लेम पे रखना है गैस को उस से फिश भी अच्छे पक जाएगा और और आप ऐब फ्लेम पे रखोगे तो फिश जलने का चांस付 हूँ तो यहां. निрав भीकश तान पे बाई क्योंकि बहुत टेस्टी बना हुआ है उपर से अगर आप लेमन का जूस अड़ करेंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा प्लीज इसे बनाना ट्राइ कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले